Adhyatm aur jyotish के तमाम दर्शकों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज के खास कार्यक्रम में। मैं आपके साथ देवभूमि ऋषिकेश उत्तराखंड से आचार्य आशीष। आप भी नीचे कमेंट बॉक्स में अपना नाम या अपने शहर का नाम लिखकर हमारे आज के कार्यक्रम का एक खास हिस्सा बन सकते हैं। दर्शकों देखो, आज मैं जो चर्चा कर रहा हूं राहु कि महादशा पर, आपने थंबनेल में पढ़ लिया है कि राहु के बारे में मैं आपको क्या बताने वाला हूं। अक्सर आज की चर्चा उन लोगों के लिए बहुत महत्वपूर्ण होने वाली है जिनकी कुंडलियां अक्सर पूरी अच्छी तरह नहीं मिलती हैं, या फिर जो लोग लव मैरिज की राह पर निकल पड़ते हैं। मैं लव मैरिज का कोई विरोध नहीं कर रहा हूं, वो आपका स्वतंत्र निर्णय हो सकता है, उसमें कोई भी हस्तक्षेप किसी का नहीं होना चाहिए, मुझे ऐसा लगता है। और स्वतंत्र अपने लिए वर वधू का चयन करना ये आपका स्वतंत्र अधिकार है भी। तो इसलिए मैं निवेदन सिर्फ ये करूंगा कि जिन लोगों की कुंडली में किसी प्रकार से ग्रहों की स्थिति मैच नहीं करती है, कुंडली मिलान के दौरान उनकी जन्म कुंडली के आधार पर उनके पूरे गुण नहीं मिलते हैं, सिर्फ कई, अच्छा एक चीज और भी यहां पर मैं क्लियर कर दूं, कई बार हम लोग गुण मिला लेते हैं और हम देखते हैं अठारह प्लस में शादी हो जाती है, लेकिन उसमें बहुत सारी ऐसी महत्वपूर्ण चीजें होती हैं जो उसमें मिलना आवश्यक होता है, लेकिन वही नहीं मिलते हैं। कई बार ऐसे भी हमने बहुत सारी कुंडलियां देखी हैं जिनमें ग्रह गुण तो कम मिले हुए हैं, लेकिन अन्य चीजों की मैचिंग अच्छी है, जो वैवाहिक दाम्पत्य जीवन आपका अच्छा बना देती है। लेकिन खासकर मैं उनके लिए यहां पर कहना चाहूंगा कि राहु की दशा चल रही हो और कुंडली का प्रॉपर मिलान नहीं है, या बहुत सारे ऐसे दोष जैसे नाड़ी दोष, षडाष्टक दोष, मृत्यु षडाष्टक, इस तरह से बहुत सारी कुंडलियां हमारे पास आती हैं और उस दौरान देखा जाता है कि उनका ये सब भी चल रहा है और राहु की दशा भी चल रही है, या कई बार अंतर में, प्रत्यंतर में, या कहीं ना कहीं कुछ इस प्रकार की जो है उस वर्तमान का अध्याय होता है कि जो कहीं ना कहीं उनको और ज्यादा कहीं ना कहीं सतर्क रहने के लिए कहता है, या फिर और ज्यादा क्या उस पर विचार करने चाहिए उसके लिए हमें बढ़ना चाहिए। देखो, ज्योतिष में समस्या नहीं, समस्या का समाधान ज्योतिष है। अगर ऐसा है और फिर भी वो विवाह करना चाह रहे हैं तो उसमें क्या उपाय होना चाहिए और प्रॉपर मैच, मैचिंग हम कैसे करें, क्योंकि बहुत सारी चीजों को तो कैंसिलेशन हो जाता है कुंडली के अंदर। अब आम ज्योतिषी कई बार हमारे पास लोग कहते हैं कि हमारा षडाष्टक था और हमें कह दिया कि आपकी तो मृत्यु हो जाएगी, तो ये हास्यास्पद भी लगता है कई बार। तो लेकिन मैं सिर्फ ये बताना चाहूंगा कि अगर ये सब स्थितियां भी वहां पर प्रतिकूल हैं और विवाह का कई बार हमने समय भी नहीं निकाला, क्योंकि लव मैरिज के मैटर में अक्सर हम देखते हैं कि लोग इधर भी जल्दी करते हैं, उधर विवाह के लिए भी जल्दी कर देते हैं, एक सुनिश्चित समय नहीं होता है। अगर कोई उपाय है तो उस पर भी वो ध्यान नहीं दे पाते और जिसका सीधा परिणाम बाद में कोई अनहोनी घटना होती है। तो ये खास बात चीज है। तो इसलिए राहु कि महादशा में, वैसे तो अक्सर मैं एक और आपको बात बता दूं, राहु कि महादशा में जिन लोगों का विवाह होता है अब अपवाद स्वरूप कुछ यहाँ पर ये भी हो सकता है कि वो कहेंगे नहीं हमारा तो राहु की दशा में हुआ था और ऐसा नहीं हुआ, तो वो जन्म कुंडली एक अलग आधार है कि हो सकता है उनकी उसमें कुंडली में राहु की क्या स्थिति है या अन्य ग्रहों का क्या वहां पर रोल था, तो वो चीज अलग है। लेकिन कहीं ना कहीं अगर राहु की महादशा में विवाह होता है तो कहीं ना कहीं दाम्पत्य जीवन में समस्याएं खड़ा करता है राहु, ये भी निश्चित है। और अगर इस प्रकार की दशा चल रही है तो अक्सर जो इसमें सुलझे हुए ज्योतिर्विद होते हैं, बहुत सारे लोगों के अपने पुरोहित होते हैं, वो अच्छे जानकार भी होते हैं या उनके संपर्क में अच्छे एस्ट्रोलॉजर होते हैं, तो वो सलाह लेकर के इस दौरान काम करते हैं। तो यहाँ पर उसके लिए वैदिक रेमेडीज बहुत जरूरी है जो आपको अप्लाई करनी चाहिए और उसके बाद फिर आपको विवाह के लिए आगे बढ़ना चाहिए। तो ये कुल मिला के बहुत सारी चीजें इसमें हैं जो आपको ध्यान इसमें देना चाहिए। तो राहु की दशा में ये आपको निश्चित मान के चलें कि अगर ऐसा है और इस प्रकार की स्थितियां बन रही हैं कि प्रेम विवाह का प्रसंग है और ये सब चीजों पर ध्यान नहीं गया, कुंडली भी अच्छी से नहीं मिल रही है, तो फिर आपको इन सब चीजों पर पूरा अच्छा विश्लेषण करने और मिलान करने के बाद ही आगे बढ़ना चाहिए। तो दर्शकों आप बने रहें और हमें फिलहाल दीजिए इजाजत। धन्यवाद।